हालो फ्रेंड नमस्कार यह देखिए पंखा है इस पंखे के अंदर लगता है पानी चला गया तो इसे हम लोग खोल के चेक करेंगे कि पानी अगर गया है तो इसका कैसे इसका सलूशन किया जाएगा अगर पानी गया रहेगा दोस्तों तो उसके लिए बहुत दिक्कत होगा इसको मतलब सुखाना खाना पड़ेगा फिसको फीट करना पड़ेगा अगर उससे भी नहीं होगा तो नहीं वैंडिंग करने पड़ेगी सबसे पहले में इसको केपिसिटर से अलग कर देता है अगर कनेक्शन निकाल देता हूं यह देखिए और यह कपीशिटर स्टेंड इसको भी खुलते हैं इससे खुल देते हैं धर को लग रहे है कीसICA अंपन्का गया है इसलिए जाह में अच्प साइड-साइड में क्या है कि उशमता द ढड़ ise तब देखिए वजँर को तीनों स्कूल को खोल लेते हैं एका को ऐसार बोडी क सबस हुसको खोल देते हैं ए तो फेखल लिकार करके तीनों को खोल लेते हैं, देखें, पहला खोल रहे हैं, अगर पंखहें में पानी चला रहे गा, तो जला नहीं होगा, तो इसको मतलब सुखा के, दूप दिखा के अच्छे से सुखा के दू-चार दिन, उसको अच्छे से, फिर उसकी बेरिगे गरे च तो चलिए देख खुलते हैं इसको फी थोड़ा थोड़ी से प्रेस करना पड़ेगा दोस्तों क्योंकि यह टाइट हो गया इसकी बेरी तो देखे ठोकने पे भी नहीं खुल रहा हो तो जो लगा के खुनना पड़ेगा देखे प्राब पानी चला गया इसके अंदर देखे द तो जाके किलियर होगी अगर अगर नहीं वैंडिंग कराएंगे तो समझी अपना देख सो कौने दोसों तक खर्चा जाएगा आने तो इसको धूप में सुखा देंगे अच्छे से अफिट करेंगे ति यह वर्क करेंगी दोस्तों कि देखे मैं इसका कोईल भी निकाल देत जाओ इसके लिए वार को उपर अच्छे से करके अप्रेस करेंगे ति निकल जाएगे तो थोड़ी बजाते हैं इस पर देखे निकल गया अगर वीडियो दोस्तों आप लोग को आप लोग के लाइक लगे दोस्तों को प्लीज वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्स्क्रा दोस्तों थैंक यू आप लोग देखते रहे हैंगा मेरा वीडियो कि सब सही है साइद वाइंडिंग इसकी जो है धूप लगेगा चैसे सुखा लेंगे तो साइद वार करेगा दोस्तों कि चलता है नमस्कार थैंक यू कि बाई